हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 37, जो प्रूफ्स का लास्ट क्वेश्चन है ना वो यही है आपके पास। देखो इंटीग्रेट दिया है आपको, तो सबसे पहले मैं LHS को सॉल्व करूंगा। इंटीग्रेट 0 से 1 साइन इनवर्स एक्स, और यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है तो अपन 1 मान लेते हैं, तो ये u into we बन जाएगा एक तरीके से। बनेगा नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा सर, लगा दो फॉर्मूला। U into we का फॉर्मूला जानते हो ना, इंटीग्रेट 0 से 1, एक मिनट को यार, हाँ भाई, u as it is रखा आपने, साइन इनवर्स एक्स, v का करा तो v क्या है आपके पास सर, ये 1 दे रखा है मेरे पास एज अ v, तो v का क्या हो जाएगा इंटीग्रेट 1 डॉट dx, ठीक है, minus whole integration differentiation sine inverse x by dx, integrate 1 by dx, और फिर इन सब के बाहर एक dx, और ये लिमिट में ऐसे उठा के बाहर रख रहा हूँ, ठीक है, लगा दो साइन इनवर्स एक्स, इसका क्या हो जाएगा x हो जाएगा, minus whole integration sine inverse x का क्या होता है 1 by root 1 minus x square होता है, होता है नहीं होता है? होता तो है सर। इसका हो जाएगा x, और फिर मैं dx लगा देता हूँ, और फिर लिमिट 1 से 0। अब देखो लिमिट मैं दोनों के लिए सेपरेट कर रहा हूँ अभी, देखो साइन इनवर्स एक्स, x 1 से 0, फिर इंटीग्रेट 1 से 0 x dot d x upon root 1 minus x square, ऐसा है कि क्वेश्चन? हाँ सर। केवल इसको मैं अपना I1 मान रहा हूँ और इसके लिए तो मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ। जैसे 1 पुट किया, यहाँ 1 पुट किया, साइन इनवर्स 1 मैंने यहाँ पे पुट किया, यहाँ पे क्या पुट किया, साइन इनवर्स माइनस तो 0 हो जाएगा, ये माइनस I1 है ये वैल्यू, और ये पूरा क्वेश्चन आपका आई है, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट स्लाइड में, अब मैं केवल I1 को सॉल्व कर रहा हूँ। I equals to क्या क्या बना मेरे पास, sine inverse 1 minus integrate 0 से 1 x dot d x, एक second, on root 1 minus x square. इसको अपन ने क्या माना, I1 माना। इसकी वैल्यू क्या होगी, साइन इनवर्स 1 की वैल्यू क्या होती है, pi by 2 minus I1 हो गया ये क्वेश्चन। अब आप I1 का सॉल्यूशन देखो, इंटीग्रेट 0 से 1 x dot d x upon root 1 minus x square, यहाँ आप लेट करो 1 माइनस एक्स स्क्वायर को टी माना आपने, डिफ्रेंशिएट करो इसका, minus 2x d x equals to d t, x d x equals to minus d t by, ऐसा होगा क्या यहाँ पे? हाँ सर हो जाएगा। अब लिमिट भी चेंज कर दो, when x equals to 0 t equal के क्या होगा, देखो ये x की वैल्यू मैंने यहाँ पुट करी तो 1 माइनस 0 का स्क्वायर क्या होगा, 1 होगा। x की वैल्यू मेरे पास 1 है तो t की वैल्यू क्या होगी, 1 का स्क्वायर 1, 1 माइनस 1 कितना हो गया, 0। देखो क्वेश्चन ही पलट गया आपका पूरा। सर क्वेश्चन कैसे पलट गया, लिमिट पहली बात तो जहाँ 0 थी वहाँ 1 हो गई और जहाँ 1 थी वहाँ 0 हो गई, ठीक है। जो ये बाहर dx x dx दिख रहा है उसकी जगह माइनस dt by 2, तो माइनस का 1 बाई 2 तो बाहर और dt ऊपर, 1 अपॉन रूट और 1 माइनस एक्स स्क्वायर की जगह t आ गया आपके पास, ठीक है सर।
अब 1 बाय रूट टी का मतलब है टी की पावर माइनस हाफ, इसमें मैं +1 करूंगा तो टी की पावर में +1 करेंगे तो ये हाफ हो जाएगा और नीचे भी ये हाफ हो जाएगा, ठीक है सर। और इस सब पे लिमिट कौन लगाएगा, अरे यार ये लो, अब ये 2 ऊपर जाएगा, माइनस का 2 बाय 2, और ये t का वैल्यू मतलब है रूट 0 से 1, ये कैंसिल आउट हो गया, माइनस 0 का हाफ माइनस 1 की पावर हाफ, तो ये 0 हो गया और ये पॉजिटिव का 1 हो गया आपके पास, ठीक है सर। ये I2 का वैल्यू आ गया आपके पास, है ना। अब क्वेश्चन पे वापस चलो, हमारा क्वेश्चन क्या था, I equals to pi by 2 minus I1, pi by 2 तो ठीक है, I1 की वैल्यू कितनी है 1। ये हो गया आपका फाइनल सॉल्यूशन, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूँ इंटीग्रेट 0 से 1 sine inverse x dx equals to pi by 2 minus 1, यानी LHS equals to RHS, hence proved. Clear है क्या यहाँ तक? बिल्कुल सर। ये हो गया कंप्लीट क्वेश्चन नंबर 37।